देव गुरु सुक्राचारिय जो कि धन के देवता माने गए हैं और साथ में भाग के कारक माने गए हैं देव गुरु बिरहस्पति को आज इनी दोनों ग्रहों का समावेस होने वाला है 21 जून का वो डेट होगा जब यही दोनों ग्रह आपस में मिल करके आपके जीवन में कैरियर की बढ़ोतरी और आपके परिवर्तन का एक दौर ले करके आएंगे कैसा होगा क्या है इस पूरे गोचर का परिणाम इसी बात पर आज हम चर्चा करने के लिए कत्रित हुए हैं यदि आपका ब्रिष्टी रासी है तो आप ध्यान देंगे आपके रासी से ठीक छटे भाव पर देव गुरु बिरस्पती ने पिछले 21 अप्रेल सं 2023 का वो दिन था जिस दिन आपके छटे भाव पर इन्होंने गोचर किया था गोचर तो इन्होंने किया और इनके सुरु परिणाम भी देखने को मिले एक दो तीन चार पाँच आपके पंचंद रिष्टी आपके दसम भाव पर पर पड़ा जो कि आपके कैरियर भाव पर था कैरियर में एक प्रकार से ग्रोथ और कैरियर में बदलाव की स्थिति यहाँ पर गुरु देव आपको प्रदान करने के लिए आये थे परन्तु क्या वास्तों में आपको वो फल प्राप्त हुआ और इसका एक कारण यह भी है कि परिणाम आपको पूल रूप से प्राप्त नहीं हुआ इसका क्योंकि देव गुरु ग्रहस्पती जब गोचर किये थे तो यह गोचर के दवरान केतु के नक्षत्र पर यहाँ प मानिता है इस मुतापित देखा जाए तो यहां पर गुरु देव अभी ठीक 21 जून का वो डेट होगा जिस दिन 21 जून से लेका कि 26 नौंबर के मध्य इस पूरे कारेकाल में यही देव गुरु बिरस्पती सुक्र के नक्षत्र पर होंगे जो कि भरणी नक्षत्र है भरण प्रवित्ति का ग्रह है जिसमें धारन करने की छमता इनके अंदर पाई जाती है अब इसी छमता को लेकर्टिक गुरु देव आपके छठे भाव से किन-किन भाव को प्रकासित करेंगे आप ध्यान से समझेगा देव गुरु बिरस्पती आपके छठे भाव पर छठा गुरु देव यहां पर आये हुए हैं अगली बात को समझे यहां से एक प्रिष्टी दे रहे हैं सीधे द्वानस भाव को जो कि आपके निवेसों का प्रतिफल है यदि आपने कोई निवेस किया है उसके प्रतिफल देने के लिए आये हुए हैं हमने एक वीडियो भी पहल गुरु देव अपने हंड़ेट परसेंट का रिजल्ट सत प्रतिफल देने वाले हैं क्या होगा इसका प्रभाव हमने उस वीडियो में बताया हैं आज बात हो रही है इनके नक्षत्र पनी प्रवेस की हैं सुक्राशारे जी उन पर बात हो रही है ध्यान से समझेगा एक प पावर है, अपनी सकती है, अपनी द्रिष्टियों का प्रतिफल है, एक तरफ तो जब ये नक्षत्र परिवर्तन किये, भर नीन क्षहत्र पर जो कि सुक्र का नक्षत्र है सुक्र की दो राजिया होती है एक तो दो नंबर यहीगikes दो तो यहांपर आप दीखेंगे दो सक्तम्भव जहाँपर दो लिखा है इसका मतलब सिधा सिदा यहीं आप निकालेगे कि सुक्राचारी जी गुरुरु सुक्राचारी के नक्षद्र पर गये हैं दो अलग अलग पार्टियों के क्छिखें हो कर्थ, आप ऐसा मानिए जब देव गुरु दैत्य गुरु के घर आएगा तो सभाविक वस यहीं देखा जाए दोनों एंटि पार्टी हैं प्रंतु एक गुरु सदेव दूसरे गुरु का सम्मान ही करता है इसी दृष्टिकों से यहाँ पर सुक्राचारे भी देव गुरु ग्रिस्पति का सम्मान करेंगे जोती सास्त्र में गुरु भले सुक्र को अपना सत्रु मानते हों प्रंतु दैत्य गुरु सुक्राचारे देव गुरु ग्रिस्पति को अपना सम्मानते हैं और इसी करार से यह सब्तम भाव के मालिक है आपके जीवन में ब्रिश्चिक रासी के जीवन में सब्तम भाव के मालिक है इसलिए सब्तम भाव को सरवाधिक उजागर करने का एक सुर्व संकेत यहाँ पर आपको देखने को मिल सकता है कौन सा हैं वो भाव सब्तम भाव वो इस्थान हो गया जो आपके ब्यापार का भाव है आपके ब्यापार साय आपके बिजनेस का भाव है इस बिजनेस के भाव पर आप देखेंगे पिछले कुछ समय से यदि मान लिजे आपके ब्यापार में कोई बहुत ज़ादा इस्थिरता आपको नज़र नहीं आ रही है बहुत प्रयास किया हमने परंतु उसका एक सटिक प्रतिफल हमको प्राप्त नहीं हो पा रहा है इस प्रतिफल को लेने के लिए यहाँ पर सुपराशारी की रासी यहाँ पर उपस्तित है जहां पर गुरु अपना फल देंगे आप एक प्रकार से यही वो इस्थान है जहां पर हमारे बिजनेस में हमने जो कर्म किया है उसका प्रतिफल भी प्राप्त होगा आपने बहुत महनत किया दिन रात प्रयास किया अपने बिजनेस पर किसी प्रकार से उसमें ग्रोथ मिल जाए, किसी प्रकार से में आमदनी मिल जाए परन्तु कभी-कभी ऐसी ग्रही इस्थिती के कारण आपको बढ़ोतरी के अलाबा आपको उसमें आउनती देखने को मिल सकती है गिरावट की ओड़ जाना और जिसके कारण हमें ब्यापार में गर्जे लेने पड़ सकते हैं और जब सुभाविक सी बात है भाई जब आर्थिक इस्तिती कमजोर रहेगी तो दामपत जीवन और पारिवाली जीवन भी प्रभावित हो जाता है परन्तु अभी सब्तम्भाव जागरिती के अवस्था जब आती है तब यही भाव आपका सुभफल में परणित हो जाएगा अर्थाद आपके जीवन में बिजनेस से सम्मंधित किसी भी प्रकार से परसानिय होतोर हो सकती है और यही नहीं यदि आप जाते हैं कि अपना बिजनेस चेंज करना बदलाओ का इस्था कोईकि द्वादस भाव से यह देख रहे हैं तो द्वादस भाव पर भी प्रभाव है सुक्र का इस दिए बिजनेस में यदि आप परिवर्तन करना चाहते हैं तो ये भी आप समाने तह कर सकते हैं आपके रिया नुकूल होगा अब यही वो भाव है जो आपके दामपत जीवन का है आप यदि इस्तरी है तो आपके पती का है यदि आप पूरुस हैं तो आपकी इस तरीका है तो दामपत जीवन में सुक्र का प्रभाव गुरु के द्वारा सुक्र का प्रभाव आप सिधा सिधा ऐसे समझेगा कि एक पेड है माल लिजे एक पेड आप देखते हैं समझाने के लिए आपको बता रहे हैं इस लक्षत्र को कैसे देखा जाता है एक पेड है और उस पेड में फर लगे हैं तो जो पेड होगा ये हैं देव गुरु पिरस्पती और जो उसमें फर लगे हैं ये हैं सुक्राचारी तो पेड कहा है पेड तो रोग रिण और सत्रू का दिख रहा है हो सकता है आपको ऐसे दिखे मेरे रोग बढ़ रहे हैं मेरे सत्रू बढ़ रहे हैं मेरे करजे बढ़ रहे हैं आपको ऐसा महसूस हो सकता है परन्तु फल के रूप में आपको बिजनेस में ग्रोथ और आपके कैरियर में बढ़ोतरी दिखेगा क्यों दिखेगा क्योंकि प्र में समस्त वो कारी छेत्र है जिस जो आपके द्वारा संचालित है और इसे संचालान करने के लिए यहीं पर तो भाई गुरू के घर पर गुरू के उता का आग बन हुआ है मतलब कैरियर चाहे आप नौकरी करते हों विजनेस करते हों या किसी पेसेवर कारी से जुड़े हुए हैं आपके कारे में एक इस्थिरता दिखने प्रारब्म हो जाएगी और सिर्फ यही इस्थिरता ही नहीं साथ में कैसे उससे बढ़ोतरी हमें प्राप्त हों इसके भी आपको मार्ग नजर आएगे आपके मित्रों का सहयोग आपको प्राप्त होगा क्योंकि सब्तम्भाव आपके मित्र हैं तो मित्रों का सहयोग माना जाता है कि हमारे काले तो बहुत अच्छे चल रहा है परन तो किसी का सहयोग नहीं है परन तो किसी का सहयोग यह दि मिल जाता है तो उस मदद के बदले हम ज़्यादा स्रेष्ट से स्रेष्टतम को प्राप्त कर सकते हैं अब उस भाव को समझे जो इनके एक और रासी है तो इस भाव पर एक और अच्छी बात ये है कि जो लोग दामपत जीवन से अपने नाराज है आपस में कटूता बनी हुई है पती पतनी के मद्दे तो अभी इस दर्मियान 21 जून से 26 जून का वो सवय होगा जब वहाँ पर एक सुई स्थिरता और प्रेम कायम होने की संभावना सरवाधिक बन जाएगी जिनको विवाह कर होनी है कोई लड़के लड़किया है और उनके विवाह में दिक्कत परिसादिया है तो विवाह के दृष्टी कौन से यह गोचर आपके लिए सरवाधिक उप्युकत है आप प्रयास केजिए कहां आपके लिए वर है अत्वा कहां आपके लिए कर्या है हो सकता है वो वर अत्वा करनिया आपका इंतजार कर रहा हो क्यों क्योंकि 21 जुन से 26 नौंबर के मद्य आपको सब्तम भाव के सरवाधिक रिजल्ट मिलने के योग मनते हैं आपके दैनिक जो इंकम आपको प्राप्त होते हैं ये भी आपके सब्तम भाव ही है इस भाव के प्रभावी होने से आपको बहुत अच्छा यहाँ पर सुबफल की प्राप्ति हो सकती है अब समझते हैं उस भाव को जहां पर सुकर की दूसरी दासी है एक तो दो हमने कंप्रिट किया अब साथ्य की बारी है ध्यान से समझेगा साथ्वा भाव वो जहां पर साथ कंबल लिखा है वो द्वाव हैं यहां से गिनते हैं आप दें गिनेगा हमारे साथ एक, दो, तीन, चार, पाँ, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा बारवा घर यहां पर गुरू के द्वारा हमको इस भाव से की प्राप्ती होगी तो थोड़ा सतर करहना तो पड़ेगा भई क्योंकि गुरू की दिश्टी इस भाव पर है हाला कि भूनना नहीं है गुरू देव आपके जीवन में पंचम भाव के मालिक है पंचम भाव तो वो भाव हो गया जहां पर हमारे प्रारप्तों का प्रतिफ़न हमें प्राप्त होता है आपके जीवन में सबसे जो उप्युक्त गरह हो गया ब्रिश्चिक रासी के जीवन में वो यहीं गुरू देव तो है गुरु स्वेम भाग के ही कारक होते हमारे किसमत की चाबी यदि किसी ग्रह के पास होती है तो ये एक मात्र गुरु देव के पास होती है और यही गुरु देव आपके द्वादस भाग को देख रहे हैं तो हॉस्पिटल से सम्मंधित जो चिकित सालह सम्मंधित आपके ब्याय बने हुए हैं उन ब्यायों को उन खर्चों को रोकने का प्रयास करेंगे आज हमारे नाम से कर बच्चों के नाम से कर माता पीता के नाम से किसी न किसी करण से हमें चिकित साला समंधी हास्पिचल में पैसे खर्चने पड़ रहे थे उन खर्चों में एक रुकावट किस्त की देखने को मिलेगी यहीं वो भाव हैं जहां पर से जूड़ करके आप आध्यात्म को प्राप्त करते हैं एकांतवासी बनाता है इनसान को इस समय पर कुछ समय के लिए आप एकांतवासी भी हो सकते हैं मुझे किसी का साथ नहीं चाहिए मैं बस अपना होना चाहता हूं और उस परमात्मा से मिलना चाहता हूं एक घड़ी ऐसा भी आएगा और यकीन मानिये वो घड़ी जब आएगा तो आपके जियों में बहुत जादा अच्छाईयों और परिबर्तनों को लिकर के भी आएगा यही वो भाव है जो आपके निवेसों का प्रतिफल है जब हमने कोई निवेस किया है हमने कहीं पर पैसा लगाया है हमने कहीं पर धन लगाया है अपने मेहनत का प्रतिफल यदि कहीं पर लगाया है परतु हमें वो प्रतिफल प्राप्त नहीं हो रहा है देव गुरु बिरस्पती अपने देथ गुरु सुक्राचारी के द्वारा आपको उन निवेसों का प्रतिफन दिलाएंगे करजे भाव पर बैठे ने हैं गुरु देव इस दे माना जाता है कि गुरु देव जहां पर बैठते हैं उस भाव की बृद्धी करते हैं आपको सतरकत अखर रहना होगा कहीं आपके गरजे बढ़ेना पेड़ के रूप में आपको यहीं पर दिखाए देगा रोग रिन सत्रू दिखाए देगा परतु फल के रूप में आपके कैरियर में ग्रोध दिखने को मिलेगा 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 आप इस टाइन पर हम जब किसी की पत्रिका देखते हैं सबसे पहले उसके दुधी भाव को देखा जाता है और धन के कारख सुक्राशारी को देखा जाता है आपके जिवन में दूसरे भाव के स्वामी नौनमबर लिखा है भई नौनमबर के मालिक ही देवगुरु मिरस पति होते हैं सभी व्रिष्चिक रासी के जातक जातिका हैं अपने जीवन में संघर्स कर रहे हैं दुख प्राप्त कर रहे हैं कुछ लोगों के जीवन में संघर्स बने हुए हैं परन्तु उन संघर्सों को यदि मुक्ति दिलाना है हमें अपने स्रिष्ट से स्रिष्टन के ओड़ जाना ह तो आपके तो भाग्ये का सहारा कैसे आपको प्राप्त नहीं होगा आपके संतान जो है न वही आपके भाग्ये है क्यों क्योंकि संतान भाव पर बारा नंबर की रासी है आपके जो संतान है वही आपके धन है आप देख लीजेगा आपके जो संतान हैं उनके आने के बाद आपके आर्थिक इस्थिती में बढ़ोत्री या आपके धन के बढ़ोत्री जरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरू लाने वाले हैं आगे बात करते हैं कि इसमें हम और क्या अच्छा कर सकते हैं तो गुरु का सहयोग लेजे आपके सबसे भई धन के भाओं के मालिक ही है अपी गुरु देऊ गुरु बनाइए गुरु की पूजा कीजे गुरु का सहयोग, गुरु का दान, गुरु का हैं, मेरे समझाने का प्रया से दिया आपको सार्थक लगा है तो हर बार की भाती इस बार भी अपना लाइक और कमेंट करना मत भूलिएगा आपके लाइक और कमेंट ही तो हैं जो हमारा आत्मबन बढ़ाते हैं कि हम और अच्छा काले करें पुरु नहां आप सभी का दिव नहों के साथ, जय स्रीना